नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोहन और आप देख रहे हैं मेरा चैनल MkGyan. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपका एस ओ एल ग्रेजुएशन कर चुके हो दोस्तों और आपके जो है थर्ड ईयर कंप्लीट हो चुका है, आपको एस ओ एल जो है provisionalcertificate जो है डाउनलोड करने में दिक्कत हो रही है, आपके जो student dashboard में show नहीं हो रहा है आपका provisionalcertificate, तो आप उसे कैसे ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो में बताऊंगा। आपको क्या ऐसा काम करना है जिससे आपका मात्र एक दो घंटे के अंदर अंदर आपका जो है provisionalcertificate जो है show होने लग जाएगा dashboard में और वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। तो इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा, तो वीडियो को शुरू से लेकर आगे तक ज़रूर देखें। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, रेड बटन दबा के साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको भी अपने student dashboard में show नहीं हो रहा है जो provisionalcertificate, तो आपको क्या करना है। सबसे पहले तो आप ग्रेजुएशन कंप्लीट होने चाहिए दोस्तों, अपने थर्ड ईयर आपने जो है पास होना चाहिए दोस्तों। किसी भी सब्जेक्ट में आपका जो है कोई भी ई आर या show नहीं होना चाहिए दोस्तों। आप थर्ड ईयर में बिल्कुल पास होने चाहिए हो, तब जाके आपका एस ओ एल में provisionalcertificate आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा दोस्तों। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, फिर भी आपका जो है provisionalcertificate आपके dashboard में, student dashboard में show नहीं हो रहा है, तो आपको एस ओ एल कैंपस जाना है। कौन से कैंपस जाना है वो भी बताऊंगा। आपको नॉर्थ कैंपस जाना है। जी हाँ दोस्तों, नॉर्थ कैंपस में जाके विंडो नंबर सिक्सटीन डी, जी हाँ दोस्तों विंडो नंबर सिक्सटीन डी में जाके आपको एक एप्लीकेशन लिखनी पड़ेगी। मतलब उसमें आपको एप्लीकेशन में लिखना पड़ेगा I need my provisionalcertificate। किस रीज़न से, जैसे आपको एडमिशन करवाना है तो आपको एडमिशन के लिए या आपको कोई जॉब पर्पज़ के लिए चाहिए आपको provisionalcertificate, तो आप वो एप्लीकेशन में लिख के रिगार्डेड डाल के अपना नाम, S O L roll number और जो आपके जो डिटेल है वो सब आपको फिल करनी है दोस्तों। फिल करने के बाद आपको मार्कशीट भी आपको उसमें अटैच करनी है, एक एप्लीकेशन और एक मार्कशीट, मार्कशीट आपको अटैच करके उसमें आपको विंडो नंबर में कोई भी जो कर्मचारी होंगे आपको वहाँ उसे सबमिट करना है। मात्र उसके बाद आपको मात्र एक या दो घंटे के अंदर अंदर आपके जो dashboard है, student dashboard है, वहाँ पर आपका जो है जनरेट हो जाएगा दोस्तों आपका provisionalcertificate। आप वहाँ से फिर उसे आप ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हो। ध्यान रहे दोस्तों, डाउनलोड आपको ऑनलाइन ही करना है, आप वहाँ पर आपको provisionalcertificate नहीं मिलेगा, बस आपको, आपको वहाँ पर एप्लीकेशन डालनी है और बताना है दोस्तों उन्हें। उसके बाद वो जनरेट हो जाएगा दोस्तों और आपका जो है provisionalcertificate आप इजीली आप student dashboard में जाके ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हो। तो ये एक छोटे सा जो आपको काम करना है दोस्तों, अगर आपका student dashboard में आप अपना provisionalcertificate डाउनलोड नहीं कर पा रहे हो, show नहीं हो रहा है, तो आपको ये करना है दोस्तों। ध्यान रहे, साउथ कैंपस के भी हों तो वो भी आपको नॉर्थ कैंपस में ही जाके, चाहे साउथ कैंपस वाले हो, आपको नॉर्थ कैंपस में ही जाना है दोस्तों। साउथ कैंपस में अगर आप जाओगे वहाँ नहीं होगा दोस्तों ये सब काम, आपको नॉर्थ कैंपस में ही जाना है, वहाँ आपको एप्लीकेशन देनी है, साथ में मार्कशीट लगानी है और आपको बताना है कि हमें जो है provisional certificate हमारा डाउनलोड नहीं हो रहा है। एक दो घंटे के अंदर आपके वहाँ जनरेट हो जाएगा, तो आप इजीली उसे डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं आपको क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है। सब्सक्राइब करें मेरा चैनल दोस्तों, रेड बटन दबा के साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि बेल आइकन दबाने से आपके लेटेस्ट वीडियो जो मेरी आती रहेगी दोस्तों आपके पास। धन्यवाद दोस्तों।